जैसे अजीज कल्लू स्टेडियम में दो करोड़ रुपए का इंडोर स्टेडियम का फंड मंजूर हुआ, जिनकी औकात दो लाख रुपए की नहीं है, वो कहते हैं कि ये दो करोड़ रुपए का फंड हम लेकर के आए।
मौत मुकम्मल मैं मरने वाला नहीं हूँ, मौत मुकम्मल मैं मरने वाला नहीं हूँ, जो जंग हक है लड़ने वाला वही हूँ। तालियों से जब तक भर न दूँ स्टेडियम, तालियों से जब तक मैं भर न दूँ स्टेडियम, कसम खुदा की मैं मरने वाला नहीं हूँ। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँगा कि पूरे शहर के लोगों ने मेरे लिए दुआ की और दोबारा मैं जो है सेहतयाब हुआ। अभी मैं न्यूज़ देख रहा था, कल के रोज़ जो है सलाम चाचा रोड पे आमदार साहब ने एक रोड के इफ्तिताह में उन्होंने एक बात कही कि अजीज़ कल्लू स्टेडियम में दो लाख रुपए की औकात नहीं, दो करोड़ रुपए का फ़ंड क्या लेके के आएंगे। तो मैं शहरियान को बताता चलूँ कि इनको हम लोगों ने जिता करके लेके आया, पूरे शहर के लोगों को हम लोगों ने दिमाग बना करके मेहनत करे, यहाँ तक के पैसा भी जो है लोगों से उधार मांग के दिए, आज भी उनको देना है। मैं ये कारपोरेशन के कमिश्नर साहब ने जो आदेश निकाला, पहले वो बताता चलूँ कि जो रोड का इफ्तिताह किए उन्होंने इकतीस तारीख को जो है कमिश्नर जो है उसका आदेश निकाल देते हैं कि ये रोड का काम नहीं होगा। मालेगांव शहर में बुहारी गटर का टेंडर फाइनल हो गया है, तो अब बुहारी गटर जो है बनने वाली है, इसलिए तमाम कामों को रोक दिया गया है। तो उन्होंने जो है इसका इफ्तिताह जो है दो तारीख को करना ही नहीं था, इनको मालूम आती नहीं रहती, ये शहरियान को एकदम बेवकूफ़ समझ रहे हैं। जब इसका आदेश निकल चुका था तो उसका इफ्तिताह करने का कोई मतलब नहीं है। ये शहरियान को सिर्फ जो है बेवकूफ़ बना रहे हैं। पहले कोरोना का बोले दो साल चला गया, उसमें बोले मेरे को फंड नहीं मिला, उसके बाद बोले मैं एम आई एम से चुन करके आया हूँ, इसके लिए जो है मेरे को फंड नहीं मिल रहा है। उसके बाद शेख आसिफ जो है वो मेरे कामों को रोक दे रहे हैं, ये चलाए। और अभी कुछ दिनों से मुस्तकीम डिग्निटी का नाम ले रहे हैं कि ये चौबीस काम जो है इनका रोक दिए। तो मैं इनसे सवाल करना चाहूँगा कि ये आमदार है मंत्रालय में, इनका जो है होल्ड है कि शेख आसिफ और मुस्तकीम डिग्निटी का है। जब अगर इनसे काम नहीं हो रहा है, काम रोक दे रहे हैं सामने वाले और ये काम नहीं करवा पा रहे, तो इनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और अब ये जो है रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि मैं अभी आने वाले दस महीनों में जो है सौ करोड़ रुपया लेके आऊँगा, दो सौ करोड़, जबकि इनकी म्याद अभी छः सात महीने की बची है। साढ़े चार सालों में इन्होंने कुछ नहीं किया। और ये जो बजट जो आया है जिसका इफ्तिताह वगैरह कर रहे हैं, ये नगर उत्थान का बजट है।
ये हमारे जो है स्टेट गवर्नमेंट से सत्तर परसेंट और अपने कारपोरेशन से तीस परसेंट जो है इसका जो है बजट दिया जा रहा है। और ये जो है इसका इफ्तिताह करके अपना काम बता रहे हैं, जबकि ये शहरियान के टैक्स का जो है वो है और इसका पूरा पूरा श्रेय जो है कमिश्नर को जाता है। जो भालचंद गोसावी साहब थे, उन्होंने जो है ये सब रोड का काम सुझाए थे और पिछले जो है शेख रशीद साहब जो है मरहूम, उन्होंने जो है ये सब रोड का काम जो है मेयर रहते हुए ये इन्होंने ऊपर भेजे थे सरकार में। ये सच्चाई है। और ये आज जो है धड़ल्ले से बोल रहे हैं कि मेरे उसमें बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, मैं जो है शहर को जो है इतना काम करके दे रहा हूँ तो मेरा काम रोका जा रहा है। नदी के उस पार बोले जो है लोग काम होने देते हैं, इस पार जो है रोकते हैं। तो ये फजूल बातें कर रहे हैं, इनको काम करने का सलीका ही नहीं है। नहीं तो ये दो टर्म के एमएलए है, ये सिर्फ एक एस्टीमेट बना करके बताए, जो बजट डाला जाता है उससे पहले जो है एस्टीमेट बनाया जाता है किसी भी काम का। तो ये ऑफिस में घूम करके एक एस्टीमेट बना देवे, मीडिया को ले आ करके, किसी पीए को नहीं, किसी उसको नहीं, एक एस्टीमेट बना दे। नहीं तो इसका जो है उल्टा मैं बताऊंगा कि अभी मालेगांव शहर में एक अदना सा कारपोरेटर भी जो है खुद से एस्टीमेट बनाता है, उसको मालूम आता है। इनको तो वहाँ पे अभी मंत्रालय में नगर सचिव का ऑफिस भी नहीं मालूम है। ये हाल है हमारे एमएलए का। के बारे में इन्होंने कहा कि दो लाख रुपये की औकात नहीं है और दो करोड़ बजट लाने का बात कर रहे हैं, तो ये लोगों की औकात पे आ गए, ये इनकी खुद की औकात भूल गए कि इलेक्शन लड़ने की टाइम जो है ये कहाँ कहाँ बैठ के रोए और हम लोगों ने क्या किया इनके लिए। ये किसी को भी बोल रहे हैं किसकी औकात नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वो किसी को भी बोल रहे हैं, लेकिन ये जो है खुद की औकात भूल गए। जब इलेक्शन का टाइम था तो शहरियान ने क्या किया उनके साथ में। और मैं ये बताता चलूँ कि दो लाख रुपये की बात कर रहे हैं, मैं एक छोटा मोटा सा वर्कर, एक कारपेंटर, मैं इनको एक लाख इकसठ हज़ार, एक लाख इकसठ हज़ार रुपये की गाड़ी यूनिकॉर्न जो ये चला रहे हैं इकसठ इक्यावन, ये जो है किशोर वकील को बोल करके दिलवाया। और इनकी जो गाड़ी ये फोर व्हीलर चला रहे हैं एक्स we, इस पर पाँच लाख पैंतालीस हज़ार रुपया लोन था और ये गाड़ी जो है अल्ताफ़ बेग के नाम पे थी, बैंक वाले खींचने आए थे, वो पैसा भी मैंने भरा बैंक में जा कर के, मकसूद ऑटो के साथ बैंक में जा कर के भरा। और ये जो है दूसरों की गाड़ी है, वो दूसरे के पैसे पे यानी ये घूम करके आज लोगों की औकात की बात कर रहे हैं। चलो शहरियान को न्यूज़ देखते हैं, बाजू में भी धुलिए का जो आमदार है वो भी एम I am से चुन के आया, वो तो बराबर फंड लेके आ रहा है। ये मालेगांव शहरियान को बेवकूफ़ समझ करके अपने जो है मीठे मीठे लफ्ज़ में अपने सोचते हैं कि मैं बस मीठे लफ्ज़ बोलूँ, शहरियान मेरी तरफ आ जाएंगे और मुझे वोट दे देंगे। तो मुफ्ती है ये, ठीक है, वो एक अलग उनका मर्तबा है, उस पर हमको कुछ नहीं बोलना है, लेकिन ऐसा आमदार वो नाकाम है, नाकारा है। अभी जैसे कि मैंने ये देखा तो उसमें इनको इफ्तिताह ही नहीं करना था। और रह गई बात अजीज कल्लू स्टेडियम की, तो वहाँ पर मैं क्या, हमारे जो क्रिकेट खेलने वाले बच्चे हैं ये खुद भी दो लाख रुपए से ज़्यादा खर्च कर चुके हैं। ये शहरियान तमाम देखते हैं और जो क्रिकेट खेलते हैं और जो वहाँ देखने आते हैं इनको सबको मालूम है कि बच्चे जो है वहाँ लूम चलाने वाला भी अपने जेब का कम से कम पचास हज़ार रुपये तक के लगा चुका है। इसे बीच कल्लू स्टेडियम के बारे में उन्होंने कहा कि दो करोड़ रुपये का फंड लाने की बात कर रहे हैं, जो दो लाख रुपये की औकात नहीं रखते और वहाँ पर जो खेलते हैं और वो करते तो वो एक गैलरी नहीं बना सकते। इनको शर्म नहीं आ रही है। पूरे शहरियान ने देखा कि जो दस लाख रुपए की गैलरी मैंने बनाया मेरे खुद के पैसे से, इसके ऊपर बैठ के बुलंद इकबाल मरहूम के नाम से पहला टूर्नामेंट खिलाए थे, उसी गैलरी के ऊपर बैठ के ये इनाम दिए थे ओपन टूर्नामेंट का, ये भूल गए। और ये एमएलए होके एक जो है बीस रुपये का झाड़ू नहीं ला के दिए ये टर्म में, बीस रुपये का झाड़ू, और ये हम लोगों को बोल रहे हैं बच्चे। तो ये अजीज कल्लू स्टेडियम के बारे में मैं इनको बजट लाने के लिए बाईस लाख रुपया दिया। इस बात के गवाह पीडी टीचर एसोसिएशन भी है, उनकी मौजूदगी में मैं इनको पैसा दिया था कि भाई हमारे गांव का स्टेडियम एक अच्छा बन जाएगा, लेकिन उन्होंने वो पैसा भी खा गए थे। वो रकम तो मैं कैसे वैसे करके अभी यूनुस दादा की मेहरबानी थी कि वो पंचायत बैठी और वो रकम मुझे वापस मिली। और उसके अलावा भी मुझे अभी और भी लेना है। मैं इनके पीए के अकाउंट में मैं मेरे भाई के ज़रिए जो है पैसा दिया हूँ बजट लाने के लिए, तो उस बारे में भी मैं जो है अभी कंप्लेन करने वाला हूँ। और मेरे पास में जो है बैंक का जो है पूरा प्रूफ है, जो मैं पैसा दिया हूँ, मैं तो ब्लैक रकम दिया नहीं हूँ। तो ये सब मैं शहरियान को बताऊँगा कि किसकी क्या औकात है और कौन काम करने वाला है, कौन काम करने वाला नहीं है। ये आगे इंशाल्लाह जो है और शहरियान के सामने आएंगी बात। बहरहाल मैं यही कहूँगा कि ऐसे आमदार नाकारा आमदार को ला करके हम हमारे शहर को और बीस साल पीछे कर देंगे। तो इनकी मीठी मीठी बातों में शहरियान ना आए। और उसका जो है अगर ये बोलते हैं कि ये मेरा बजट है तो उन, उन्होंने सिर्फ एक कागज़ बताना कि ये मैं बजट डाल के लेके आया। इनको तो कोई मिनिस्टर साइन करके दे देता तो ये शहरियान को बताते कि मैं इतना बजट लेके आ रहा, जबकि वो जो है सिर्फ लेटर देते तो कोई भी मिनिस्टर है उस पर जो है इंडोस लेटर सिर्फ देता है, ना कि बजट देता है। तो ये शहरियान को लेटर बता करके यूट्यूब पे आ करके बोलते हैं कि मैं सौ करोड़ ला रहा हूँ, मैं दो सौ करोड़ ला रहा हूँ। जब पहले एम I am से एम एल ए थे तो बजट नहीं दिया जाता था, तो अभी क्या एम एल ए दूसरी पार्टी के हो गए क्या ये? तो शहरियान जो है इनकी मीठी मीठी बातों पर ना आए। ये जो है बहुत ज़्यादा जो है मालेगांव शहर को पीछे कर दिया है। और इंशाल्लाह जो है इसके बाद भी आगे जो है उनकी पूरा जो है जो बाहर जाके क्या करते हैं, शहर में आकर के क्या करते हैं, ये मेरे पास पूरा प्रूफ है। इंशाल्लाह मैं जल्दी इसका भी प्रूफ दूंगा।
शहरियान को मैं बताता चलूँ कि ये दो करोड़ का बजट आया है, ये हम लोगों का धरना देने की वजह से जो है हम लोग धरना देने के बाद कमिश्नर के पास गए और कमिश्नर जो है बाकायदा विज़िट किया। मैं आप लोगों को उसका वीडियो भी दिया हूँ। वो विज़िट करने के बाद दो करोड़ रुपये का बजट जो है नगर उत्थान का, ये कमिश्नर बालचंद गोसावी साहब ने उसमें ऐड करवाया था। तो ये उनकी देन है, ना कि ये आमदार जो अपना बता रहे हैं उनकी देन है। ये आज तक के कभी अजीज़ कल्लू स्टेडियम में हमारे मरहूम बुलंद इकबाल के टूर्नामेंट में गैलरी जो बनाया था मैं पर्सनल, उस पर बैठा करके इन, इनाम इनको देने लगा है और ये बोल रहे कि वहाँ एक गैलरी बना देते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने वहाँ पे जो है एकेडमी बनाई है, गैलरी बनाई है। अभी वो गैलरी भी और ख़ूबसूरत बनाने का काम ग्राउंड पर चालू है। ये बजट दिलाने में जो है शेख आसिफ साहब और मुस्तकीम डिग्निटी की भी मेहनत थी। और मैं तो बोलूँगा कि अभी आगे फाइव जी का ज़माना है, ओल्ड मॉडल जो है किनारे कर दिया जाए और जो है ये नई जनरेशन है, इसी में से किसी को अगर चुन करके एक मरतबा दे, इंशाअल्लाह जो है शहरियान का फ़ायदा होगा और हमारा शहर खूबसूरत होगा।